आज हम ऐसी किडनैपिंग की कहानी जानने वाले हैं जिसमें किडनैपर ने एक लड़की को 8 साल तक अपने घर में किडनैप कर कर रखा। उसने लड़की को 9 साल की उम्र में किडनैप किया था और वो 8 साल तक उसके साथ उसके घर में रही। इस दरमियान उस किडनैपर ने लड़की को मारा भी, सताया भी और उसके साथ गलत काम भी किया। आज हम मासूम नताशा की दर्दनाक कहानी जानने वाले हैं। ये बात है 1992 की। एक सुनहरी सुबह का आगाज हुआ था। घर के बाहर चिड़ियों की आवाज आ रही थी। नताशा की मां ने उसको बिस्तर से उठाया और स्कूल के लिए तैयार कर दिया। नताशा को आज स्कूल नहीं जाना था, उसका मन नहीं चाह रहा था, पर उसकी मां उसको स्कूल भेजना चाहती थी। नताशा ने अपना मन मार के गुस्से में तैयार हो गई और मां के साथ बहस करने लगी। मां ने गुस्से में आकर नताशा को एक थप्पड़ मार दिया। अब नताशा को आया गुस्सा तो वो घर से दरवाज़ा पटक कर बाहर निकल गई और अपने स्कूल की तरफ पैदल जाने लगी। उसको माँ के ऊपर गुस्सा भी आ रहा था और उसके जहन में बहुत सारे सवाल चल रहे थे। अचानक एक आदमी गाड़ी से बाहर आया और नताशा को उठाकर गाड़ी के अंदर ले गया। नताशा चिल्लाती रही, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, मगर आसपास कोई सुनने वाला नहीं था। कुछ देर बाद नताशा को होश आया। उसके चेहरे पर चोट लगी हुई थी और उसका बदन दर्द कर रहा था। उसने अपने आसपास देखा तो एक छोटा सा कमरा था जिसमें वो कैद थी। वो फौरन दरवाजे के पास भागी और दरवाज़ा खोलने की कोशिश की और अपनी माँ को आवाज़ देने लगी। वो बहुत घबराई हुई थी, 9 साल की बच्ची थी। उसका दिल और दिमाग बहुत ज़्यादा डर गया था। वो मायूस होकर हार मानकर एक कोने में बैठ गई। अचानक उसके सामने दरवाज़ा खुला और अंदर से किडनैपर आया। उसके हाथ में गद्दा था, उसने लाकर ज़मीन पर बिछा दिया और नताशा से कहा, तुम आराम से यहाँ बैठ जाओ और खाना खाओ। जब तुम्हारे मम्मी पापा पैसा देंगे तुम यहाँ से वापस चली जाओगी। 2 से 3 दिन गुजर गए थे। किडनैपर नताशा का ख्याल रखने लगा था। उसका खाना पीना सोना सब अच्छी तरह से मैनेज करता था। नताशा भी उसके साथ अब कंफर्टेबल हो गई थी। उसने किडनैपर को अपनी जिंदगी का एक हिस्सा मान लिया था, मगर उसके दिल में एक आशा थी कि एक दिन उसके मम्मी पापा पैसा देकर उसको वापस अपने साथ ले जाएंगे। 3 दिन गुजर गए। हर तरफ पुलिस नताशा को ढूंढ रही थी। उसकी माँ बड़ी परेशान थी कि नताशा इस वक्त कहाँ होगी, क्या कर रही होगी।
किडनैपर ने अभी तक अपनी कोई डिमांड नहीं रखी थी। नताशा की माँ को लग रहा था कि वो उससे नाराज होकर कहीं चली गई है, मगर ऐसा नहीं था। नताशा अपनी माँ से बहुत प्यार करती थी। उसने एक लेटर लिखा और किडनैपर से कहा, ये मेरी माँ को दे देना, वो परेशान हो रही होगी, इससे उनको पता चल जाएगा मैं ठीक हूँ और वो तुमको जल्दी पैसे दे देंगे। लेकिन किडनैपर का मकसद कुछ और था। उसको नताशा के बदले पैसे नहीं चाहिए थे, उसका दिल का मामला था। उसने नताशा से झूठ बोला कि मैंने तुम्हारे माँ बाप से पैसे मांगे थे, मगर वो तुमसे प्यार नहीं करते, उन्होंने पैसा देने से मना कर दिया। नताशा उसकी इस बात पर यकीन नहीं कर रही थी। वो बार बार कह रही थी, तुम झूठ बोल रहे हो। उसके ऐसा कहने पर किडनैपर को गुस्सा आया और वो नताशा पर अपना गुस्सा निकालने लगा। एक मासूम बच्ची अपने घर से इतनी दूर थी, उसको माँ बाप की याद भी आ रही थी और वो जिसको अच्छा आदमी समझ रही थी वो भी उसके साथ बुरा करने लगा था। अब किडनैपर ने नताशा को डराना शुरू कर दिया था, उसको धमकाना शुरू कर दिया था। देखते ही देखते 6 महीने गुजर गए। अब तक नताशा किडनैपर के साथ ही थी। अब पुलिस ने उसको ढूंढना बंद कर दिया था। उसकी माँ ने भी हार मान ली थी और नताशा भी अब इस छोटे कमरे में अपने आप को कंफर्टेबल समझ रही थी। वो यहाँ अकेली थी। इस अकेलेपन को दूर करने के लिए वो अपने दोस्तों को अपने साथ महसूस करती और उनके साथ खेलती। वो इन 6 महीनों में इस छोटे कमरे में बंद परेशान हो गई थी। वो यहाँ से बाहर निकलकर दुनिया देखना चाहती थी। वो इस किडनैपर से दूर जाना चाहती थी। उसने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, मगर किडनैपर ने उसको बाहर नहीं जाने दिया। 4 साल और गुजर गए थे। वो छोटी सी नताशा अब बड़ी हो गई थी। उसका चेहरा बदल गया था, उसका जिस्म बड़ा हो गया था। वो जैसे जैसे बड़ी हो रही थी, किडनैपर वैसे वैसे उस पर सख्ती बढ़ा रहा था। नताशा 3 दिन से भूखी थी, उसको कुछ खाने को नहीं मिला था। वो भूख से तड़प रही थी। किडनैपर से बार बार खाना मांग रही थी, मगर किडनैपर के कान में जू नहीं रेंग रही थी। यहाँ तक कि उसने कचरे से खाना ढूंढ कर खाना खाया। अगर कुछ नहीं मिला तो पानी से अपनी भूख मिटाने की कोशिश की। एक दिन वो चेयर पर बैठी बुक पढ़ रही थी। अचानक उसको एहसास हुआ, मेरी चेयर गीली हो रही है। उसने अपने पैर को छू कर देखा तो खून निकल रहा था। उसके महामारी के दिन शुरू हो गए थे, मगर नताशा को क्या पता था कि उसकी बॉडी के साथ क्या हो रहा है। वो बेचारी मासूम बच्ची घबरा गई और डरने लगी। उसको इस हालत में देखकर किडनैपर गुस्सा हुआ और उस पर चिल्लाने लगा कि तूने सब गंदा कर दिया, तुझे पता नहीं है तेरे साथ क्या हो रहा है। नताशा ने कहा, मुझे नहाना है। इन 4 सालों में नताशा ने अच्छी तरह से नहीं नहाया था, वो सिर्फ अपना सर धोया करती थी। किडनैपर ने कहा, ठीक है, तुम मेरे साथ ऊपर चलो और नहा लो। 5 साल बाद आज वो दिन आया था जब नताशा इस छोटे कमरे से निकलकर कहीं और जाने वाली थी। किडनैपर नताशा को नीचे से निकालकर जब ऊपर लाया तो नताशा हैरान थी। उसको बाहर से लोगों की चिल्लाने की, शोर करने की आवाज़ आ रही थी। वो 4 से 5 साल बाद बच्चों के शोर की आवाज़ सुन रही थी, चिड़िया की आवाज़ सुन रही थी, जानवरों की आवाज़ सुन रही थी। किडनैपर नताशा को बाथरूम में लेकर आया और कहा, तुम मेरे सामने ही नहा होगी। नताशा उसको किसी काम के लिए इनकार नहीं करती थी, क्योंकि किडनैपर ने उसको गुलाम की तरह रखा था। वो जैसा कहता था नताशा को वैसा ही करना पड़ता था। नताशा ने उसके सामने ही शावर लिया और फ्रेश हो गई। एक दिन जब किडनैपर अपने घर पर माँ के साथ था तो उसकी माँ ने देखा उसके स्वेटर पर लड़की के बाल हैं। वो कहने लगी, हमें भी मिला दो जिस लड़की के साथ सो रहे हो। किडनैपर ने कहा, कोई लड़की नहीं है, और वो फौरन वहां से चला गया। फिर नताशा के पास आया और उसके सर के सभी बाल मशीन से उड़ा दिए। वो किडनैपर के इस काम से खुश नहीं थी और रो रही थी, लेकिन उसको रोक नहीं सकती थी। नताशा को गंजा करने के बाद किडनैपर उसको अपने कमरे में ले आया। फिर उसके हाथ को अपने हाथ से बांध लिया और उसको अपने साथ बिस्तर पर सुला लिया। मैंने पहले भी बताया था, नताशा को पैसे के लिए किडनैप नहीं किया था। अब वो बड़ी हो गई थी तो किडनैपर को अपना मकसद हासिल करना था। एक रात किडनैपर एक पार्टी में आता है, जहां पर उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जो उसके साथ डांस कर रही होती है। वो लड़की किडनैपर के इतने करीब होती है कि उसके दिल की धड़कनों को बढ़ा देती है, उसके सोए हुए अरमानों को जगा देती है। वो फौरन पार्टी से निकलकर घर वापस आता है और नताशा को उसके छोटे कमरे से निकालकर अपने कमरे में लाता है। उसके हाथ को अपने हाथ से बांधकर अपने साथ बिस्तर पर सुलाता है और उसके दिल के अरमानों को पूरा करने की कोशिश करता है। उसकी इस हरकत पर नताशा घबरा रही है, वो मचल रही है। 6 साल बाद किडनैपर ने जिस लिए नताशा को किडनैप किया था, आज वो सब उसके साथ कर रहा था और नताशा एक लाश की तरह उसके साथ बिस्तर पर लेटी हुई थी। 7 साल गुजर गए थे। नताशा गुलाम की तरह उसका हर काम करती थी, लेकिन नताशा की छोटी सी गलती पर किडनैपर उसको मारने लगता था, उसको अजीब अजीब सजा देता था, उसको नीचा महसूस कराता था, उसको 4-4 दिन भूखा रखता था। जब नताशा से भूख बर्दाश्त नहीं होती थी, वो कुछ खाने की कोशिश करती तो उसके साथ जुल्म करता था। नताशा की जिंदगी जानवरों से भी गई गुजरी हो गई थी। उसको वक्त पर खाना नहीं मिलता था, उसकी छोटी गलतियों पर सजा दी जाती थी, उसको इंसान नहीं समझा जाता था।
एक रात किडनैपर और नताशा साथ थे, तो नताशा ने किडनैपर से पूछा, तुमने मुझे ही किडनैप क्यों किया? किडनैपर ने कहा, जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तो मेरा दिल ज़ोरों से धड़कने लगा था, मुझे तुमसे उसी वक्त प्यार हो गया था। फिर मैंने दिल में सोचा ये लड़की सिर्फ मेरे लिए बनी है और किसी की नहीं हो सकती, तो मैंने तुम्हें किडनैप कर लिया और आज तुम मेरे साथ हो। नताशा इस बात को जानकर हैरान हो गई कि पैसों के लिए नहीं बल्कि उसके प्यार के लिए किडनैपिंग की गई है। नताशा ने कहा, अगर तुम मुझसे प्यार करते हो तो अब मुझे गुलाम की तरह नहीं अपने प्यार की तरह ट्रीट करो। किडनैपर के दिल में तो नताशा के लिए प्यार था, मगर नताशा के दिल में किडनैपर के लिए नफरत पैदा हो गई थी। वो बस यहाँ से दूर भाग जाना चाहती थी। अब नताशा और किडनैपर के बीच अच्छा रिश्ता हो गया था। तो एक दिन किडनैपर नताशा को लेकर घूमने आया हुआ था। उसको लगा था नताशा उससे प्यार करती है, मगर ऐसा नहीं था। नताशा को बस मौका चाहिए था। आज उसको वो मौका मिल गया। तो उसने एक औरत से कहा, मैं नताशा हूँ जो 8 साल पहले किडनैप हो गई थी। तुम मेरी मदद करो, मुझे यहाँ से निकाल कर पुलिस के पास ले जाओ। लेकिन इस औरत ने नताशा की बात पर कुछ गौर नहीं किया और उसको छोड़कर चली गई। मगर किडनैपर ने नताशा की इस बात पर पूरा गौर किया। फिर जब दोनों घर वापस आए तो किडनैपर ने नताशा को गाड़ी के अंदर ही तोड़ना शुरू कर दिया। उसको इतना मारा, इतना मारा कि बस उसकी जान ही नहीं निकली, बाकी उसका सारा बदन टूट गया और दर्द करने लगा। एक दिन नताशा किडनैपर की वैन साफ कर रही थी जिसमें वो किडनैप होकर आई थी। अचानक उसकी नज़र दरवाजे की तरफ पड़ी जिस पर आज लॉक नहीं लगा हुआ था। सबसे पहले उसके दिमाग में आया, भाग जाती हूँ। फिर उसने सोचा अगर पकड़ी गई तो बहुत पिटाई होगी। नताशा ने पीछे मुड़ के देखा तो किडनैपर फोन पर लगा हुआ था। उसको नताशा का होश नहीं था। वो वैन से बाहर निकली और धीरे धीरे दरवाजे की तरफ आगे बढ़ने लगी। फिर जो उसने दौड़ लगाई, दरवाजे से बाहर निकलकर उसने वापस पीछे मुड़कर नहीं देखा। वो भागती गई, भागती गई और किडनैपर के घर से बहुत दूर भाग गई। जब तक किडनैपर को पता चला कि नताशा उसके घर से निकलकर भाग गई है, तब तक बहुत देर हो गई थी। नताशा भागते हुए एक औरत के पास आई और उसने कहा, मेरी मदद करो, मेरे लिए पुलिस को बुला दो। कुछ देर बाद पुलिस यहाँ आ गई और उसने नताशा से पूछताछ की तो पता चला ये वही लड़की है जो 8 से 9 साल पहले गायब हो गई थी। दूसरी तरफ किडनैपर ने पुलिस के हाथ आने से पहले सोचा, अब मेरी जिंदगी का कोई मकसद बचा ही नहीं, और उसने अपनी जान देने का सोच लिया। 8 से 9 साल बाद नताशा अपने माँ बाप से मिलने वाली थी।
उसकी आंखों में आंसू थे और दिल जोरों से धड़क रहा था। जब नताशा के माँ-बाप ने उसको अपनी आंखों के सामने देखा तो उनकी आंखें खुली रह गई और फौरन आगे बढ़कर नताशा को अपने गले से लगा लिया और उसकी धड़कन को अपनी धड़कनों में बसा लिया। नताशा और उसके माँ-बाप दोनों रोने लगे। ऐसी और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।